हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। आज हमारे पास है दो phone Poco M2 and Realme Narzo 20। आज इस वीडियो में इन दोनों फोन के बीच speed test कंपैरिजन करेंगे और देखेंगे कौन सा फोन में जल्दी जल्दी ऐप वगैरह ओपन होता है और कौन सा फोन का रैम मैनेजमेंट अच्छा है। उसके पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, poco M2 में मिलता है मीडियाटेक का हीलियो G80 chipset और हमारे पास है six G B sixty four G B variant, जबकि दोस्तों Realme Narzo 20 में मिलता है मीडियाटेक का हीलियो G80 chipset और हमारे पास है four G B sixty four G B variant. तो poco M2 का जो रैम है वो दो जी बी एक्स्ट्रा है। हमने दोनों ही फोन में दोस्तों अंतुतु स्कोर को चेक किया था, तो यहाँ पे आप देख सकते हो Realme Narzo 20 में मिलता है दो लाख पच्चीस हजार, जबकि दोस्तों यहाँ पे poco M2 में मिलता है दो लाख इक्कीस हजार। तो अंतुतु स्कोर में दोस्तों विनर रहता है Realme Narzo 20। दोनों ही फोन दोस्तों सेम वाईफाई से कनेक्ट किया हूं ताकि दोनों ही फोन में दोस्तों सेम स्पीड मिले। मैं आप लोगों को बता दूं, इस साइड में है Realme और इस साइड में है पोको। अभी चलिए दोस्तों सबसे पहले ऐप वगैरह ओपन करेंगे, उसके बाद दोस्तों रैम मैनेजमेंट चेक करेंगे। सबसे पहले दोस्तों गैलरी को ओपन करेंगे और यहाँ पे पोको विनर रहता है। उसके बाद दोस्तों क्रोम ओपन करेंगे, यहाँ पे पोको विनर रहता है। चलिए दोस्तों यहाँ पे फ्लिपकार्ट को ओपन करते हैं और देखते हैं कौन सा फोन पहले ओपन करता है। तो दोस्तों दोनों ही फोन दोस्तों सेम टाइम लगा रहा है, लेकिन दोस्तों पहले रिलोड किया है पोको, तो पोको काफी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है। कैमरा के ओर चलिए दोस्तों, दोनों ही फोन दोस्तों सेम टाइम में ओपन किया है। चलिए दोस्तों फेसबुक के ओर और यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे दोस्तों पहले रिलोड किया है पोको। उसके बाद दोस्तों लाइटरूम ऐप को ओपन करेंगे और दोनों ही फोन दोस्तों सेम टाइम में ओपन नहीं किया है, यहाँ पे पोको सबसे पहले ओपन किया है। उसके बाद दोस्तों फ्लिपकार्ट को ओपन करेंगे और देखेंगे कौन सा फोन पहले करता है। यहाँ पे दोस्तों पोको पहले ओपन किया है, उसके बाद दोस्तों रियलमी रिलोड किया है। पोको दोस्तों बहुत जल्दी जल्दी ऐप वगैरह ओपन कर रहा है। अभी चलिए दोस्तों यूट्यूब को ओपन करते हैं और देखते हैं कौन सा फोन पहले करता है। दोस्तों यहाँ पे भी दोस्तों यहाँ पे पोको सबसे पहले ओपन किया है। अमेज़न को ओपन करेंगे और देखेंगे कौन सा फोन पहले करता है। यहाँ पे भी दोस्तों पोको सबसे पहले किया है। अभी चलिए दोस्तों गाना को ओपन करते हैं और देखते हैं कौन सा फोन पहले करता है। यहाँ पे भी दोस्तों पोको विनर रहता है। अभी इंस्टाग्राम को देखेंगे और कौन सा फोन पहले करता है। यहाँ पे दोस्तों मैंने सेम टाइम में टैप किया था, लेकिन आ, बहुत देर से दोस्तों ऐप लोड किया है यहाँ पे रियलमी, जबकि दोस्तों तुरंत ऐप ओपन कर लिया है यहाँ पे पोको। ट्विटर को ओपन करेंगे और देखेंगे यहाँ पे पोको दोस्तों पहले किया है। उसके बाद दोस्तों हॉटस्टार को ओपन करेंगे। चलिए दोस्तों आ, मुझे लगता है कि पोको पहले करेगा। हाँ दोस्तों यहाँ पे पोको पहले कर दिया है, यहाँ पे अलाउ करते हैं तो पोको यहाँ पे सबसे पहले किया है। कैंडी क्रश को ओपन करेंगे और देखेंगे कौन सा फोन पहले इस गेम को ओपन करता है। ऐसे भी दोस्तों ये सारे ऑफलाइन गेम है, अभी तो पबजी बैन हो चुका है, वरना दोस्तों मैं पबजी को ओपन करता। लेकिन दोस्तों यहाँ पे रियलमी थोड़ा पहले किया है। उसके बाद दोस्तों चलिए टेम्पल रन गेम को ओपन करते हैं। और मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, जब मैंने टैप कर रहा हूं तुरंत दोस्तों ओपन हो रहा है पोको में, जबकि दोस्तों रियलमी में टैप करने के बाद दोस्तों थोड़ा टाइम ले रहा है, उसके बाद दोस्तों ऐप वगैरह ओपन हो रहा है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो पोको विनर रहता है साफ साफ। अभी चलिए दोस्तों यहाँ पे जो साफ गेम है इसको ओपन करेंगे और देखेंगे कौन सा फोन पहले करता है। और यहाँ पे भी मुझे लगता है कि पोको करेगा पहले, तो चलिए देख लेते हैं। और यहाँ पे दोस्तों मैंने जैसे कि बोला पोको यहाँ पे ओपन कर चुका है और जबकि दोस्तों यहाँ पे रीलोड हो रहा है, तो मैं आप लोगों को बता दूं यहाँ पे रीलोड हो रहा है। काइन मास्टर ऐप को ओपन करेंगे और देखेंगे कौन सा फोन पहले करता है। तो यहाँ पे भी दोस्तों पोको पहले किया है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं, यहाँ पे कुछ एडिट वगैरह करते हैं, उसके बाद देखते हैं। ये जो मैंने सैंपल को तैयार किया हूँ और ये दोस्तों आप लोग देखोगे तीस सेकेंड का एक वीडियो है, तो इसको दोस्तों हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे। और यहाँ पे आप लोग देखोगे थर्टी वन एम बी, यहाँ पे भी थर्टी वन एम बी है। तो चलिए दोस्तों फुल एच डी करके दोनों ही फ़ोन में दोस्तों एक्सपोर्ट करेंगे और देखेंगे कौन सा फ़ोन पहले करता है। मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों यहाँ पे पोको रखा है, आप लोग देख लीजिए पोको और रियलमी। बहुत सारे भाई लोग कहेगा कि मैं रियलमी को इधर रखा हूँ, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं कौन सा फ़ोन पहले करता है। यहाँ पे आ, मुझे लगता है कि पोको करेगा पहले, तो चलिए हाँ दोस्तों थोड़ा पहले दोस्तों पोको किया है। अभी चलिए दोस्तों रैम मैनेजमेंट चेक करते हैं और देखते हैं कौन सा फोन का रैम मैनेजमेंट अच्छा है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे पोको रखा है और यहाँ पे रियलमी है। तो सबसे पहले दोस्तों क्रोम को ओपन करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो आ, दोनों ही फोन दोस्तों रीलोड कर रहा है, दोनों ही फोन दोस्तों यहाँ पे रीलोड किया है। कैमरा में चलिए दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों रैम में था, जबकि दोस्तों रियलमी फिर से रीलोड किया है। फेसबुक के ओर चलिए दोस्तों, दोनों ही फोन दोस्तों रीलोड किया है। यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों ही फोन रीलोड किया है। लाइट रूम की ओर चलिए और यहाँ पे देखते हैं कौन सा फोन पहले करता है। पहले तो एक किया है, लेकिन दोस्तों दोनों ही फोन का रैम में था। फ्लिपकार्ट की ओर चलिए दोस्तों, देखते हैं कौन सा फोन पहले करता है। दोनों ही फोन दोस्तों रीलोड किया है, लेकिन पहली बार किया है पोको। उसके बाद दोस्तों यूट्यूब को ओपन करेंगे, आ, देखेंगे दोनों ही फोन दोस्तों रीलोड कर रहा है, दोनों ही फोन रीलोड कर रहा है। अमेजोन की ओर चलिए दोस्तों, देखते हैं कौन सा फोन पहले करता है। दोनों ही फोन दोस्तों रीलोड कर रहा है। यार ये मुझे अजीब लगा है, सिक्स जीबी का रैम है फिर भी दोस्तों रैम मैनेजमेंट उतना अच्छा नहीं है। अभी चलिए दोस्तों गाना को ओपन करते हैं। दोस्तों गाना यहाँ पे रैम में था, जबकि दोस्तों रियलमी रीलोड किया है, तो यहाँ पे एक पॉइंट ज़्यादा आ जाता है। इंस्टाग्राम को ओपन करेंगे और देखेंगे कौन सा फोन पहले करता है। दोनों ही फोन दोस्तों रीलोड किया है। यार ये मुझे अच्छा नहीं लगा। तो यहाँ पे ट्विटर को ओपन करेंगे और देखेंगे कौन सा फोन पहले करता है। दोनों ही फोन दोस्तों रीलोड किया है। हॉटस्टार को ओपन करेंगे और दोस्तों देखेंगे कौन सा फोन पहले करता है। दोस्तों रैम में था, जबकि दोस्तों यहाँ पे रीलोड कर रहा है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे कैंडी क्रश को ओपन करते हैं और देखते हैं कौन सा फोन पहले करता है। दोनों ही फोन दोस्तों रीलोड कर रहा है। यार ये अजीब लगा है मुझे। टेम्पल रन को ओपन करेंगे और देखेंगे कौन सा फोन पहले करता है।
तो दोनों ही फ़ोन दोस्तों रिलोड कर रहा है, तो रैम मैनेजमेंट दोनों ही फ़ोन का अच्छा नहीं है। तो चलिए यहाँ पे सबवे गेम को ओपन करेंगे। दोनों ही फ़ोन दोस्तों फिर से रिलोड कर रहा है। यार ये क्या है यार, सिक्स जी बी का रैम है फिर भी दोस्तों रिलोड कर रहा है। काइन मास्टर ऐप को ओपन करेंगे और दोनों ही फ़ोन दोस्तों यहाँ पे रैम में है। काइन मास्टर ऐप दोनों ही फ़ोन का रैम में है, जो कि यहाँ पे आप देख लीजिए दोनों ही फ़ोन का रैम में है काइन मास्टर। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं, दोनों ही फ़ोन का रैम मैनेजमेंट दोस्तों उतना अच्छा नहीं है। सारे ही ऐप, हाँ यहाँ पे एक दो ऐप रैम में था, वरना दोस्तों दोनों ही फ़ोन में सारे ऐप दोस्तों फिर से रिस्टार्ट किया है। ऐप ओपनिंग के पास देखोगे तो poco M2 winner रहता है, सारे ही ऐप दोस्तों पहली बार ओपन किया है। अगर रैम मैनेजमेंट के पास देखोगे दोनों ही फ़ोन का रैम मैनेजमेंट बेकार है, उतना अच्छा नहीं है। और ये था मेरा Honest Opinion जो कि मैं आप लोगों को दिखाया हूँ। और दोस्तों ये था Realme Narzo 20 vs Poco M2 का speed test. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी बजा देना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक हमारे साथ बोलते रहिए भारत माता की जय।